डियर फ्रेंड्स, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज नाइन्थ क्लास के लिए, नाइन्थ क्लास के लिए सब्जेक्ट Science को। जैसा कि आपको पता है, हम लोग मोशन चैप्टर पढ़ रहे थे और मोशन में कौन सा, अ, टॉपिक्स को पढ़ रहे थे डियर स्टूडेंट्स। अब जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग अभी मोशन चैप्टर में हम लोग जो अभी डिस्कस कर रहे हैं वो equation of motion पढ़ रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं, equation of motion तीन तरीके का होता है। Three types of equation of motion. First is v is equal to u plus a t, right. Second is s is equal to u t plus half a t square, ठीक है। और last and third is two A S is equal to v square minus u square. कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो यही तीनों equation of motion है। तो हम लोग अभी काम क्या कर रहे थे कि ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, यानी कि ग्राफिकल ग्राफ की सहायता से, ठीक है, हम लोग इन चीज़ों को प्रूफ कर रहे थे। तो हम लोग दो equation of motion को प्रूफ कर चुके हैं। चलिए आज आइए हम लोग प्रूफ करते हैं कि ग्राफिकल मेथड से two A S is equal to v square minus u square आखिर होता कैसे है, ठीक है। इन चीज़ों को अगर हम लोग प्रूफ कर लेंगे तो समझिए हम लोग तीनों equation of motion को प्रूफ कर लिया, ठीक है। तो आज हम लोग, अ, पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, तो टॉपिक बनाया जाए प्रूफ। क्या प्रूफ करेंगे भाई, तो two A S is equal to v square minus u square, ठीक है। Two A S is equal to v square minus u square का प्रूफ कैसे होता है, तो इन चीज़ों को हम लोग करने के लिए फिर से हमें ग्राफ बनाना होगा। और प्यारे स्टूडेंट्स, अगर खुशी का बात यह है कि ये तीनों equation of motion को प्रूफ करने के लिए, तीनों ही इक्वेशन को प्रूफ करने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही ग्राफ की ज़रूरत है, जैसा कि हम पहले बना रहे थे। मतलब कि एक तरफ वेलोसिटी और दूसरे तरफ टाइम, वेलोसिटी टाइम ग्राफ, यानी कि यहाँ हुआ टाइम, ठीक है, एक तरफ हुआ वेलोसिटी, ऊपर वेलोसिटी नीचे टाइम, ठीक है। इधर एक्स डैश है, इधर से कोई माने मतलब है नहीं, इधर वाई डैश है, यहाँ तो जीरो है, यहाँ एक्स है, यहाँ वाई है, ठीक है।
अब इसमें जैसा कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ हम लोग बनाए थे, उसमें आपको याद है कि यहाँ से कोई ऑब्जेक्ट, यहाँ से कोई ये पॉइंट है और यहाँ से कोई ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन मोशन किया था और किस पॉइंट तक पहुँचा था, तो जिसका नाम बी है, ठीक है। कोई ऑब्जेक्ट ए से स्टार्ट करके बी तक के पहुँचा था और बी तक के टोटल टाइम जो लिया था, नीचे हम लोग दिखाए थे कि टोटल टाइम टी लिया था यहाँ तक पहुँचने में, और उस टी टाइम को हम लोग यहाँ पे सी बोल रहे थे, ठीक है। और इसके एक सामने, ए के सामने जो लाइन है इसको हम लोग डी बोल रहे थे, और फिर अगर इसके सामने अगर हो तो हम लोग ई बोल रहे थे, ठीक है। अब अगर बात किया जाए तो ओ से लेकर ए तक की दूरी को हम लोग यू बोल रहे थे, ठीक है, जिसको इनिशियल वेलोसिटी कहते हैं, और ओ से लेकर ई तक के डिस्टेंस को हम लोग v बोल रहे थे, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक v। क्यों यहाँ से यहाँ तक v बोल रहे थे डियर स्टूडेंट्स? क्योंकि ए से लेकर बी तक के वो लास्ट गया है, ठीक है। ए से लेकर बी तक के, बी इसका फाइनल वेलोसिटी है, तो फाइनल वेलोसिटी को अगर वाई एक्सिस में मिलाए हुए हैं तो किस पॉइंट पे है, ई पॉइंट पे, तो इसका जितना डिस्टेंस होगा उतना ही ना सी से लेकर बी तक भी डिस्टेंस होगा। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, हम लोग एस बराबर U T plus half A T square को प्रूफ करने के लिए, एस बराबर U T plus half A T square को प्रूफ करने के लिए ट्रेपेजियम का एरिया निकाले थे, यानी कि ये एक ट्रेपेजियम बनेगा जिसको हम लोग कलर कर रहे हैं, यानी कि जिसमें हम लोग एरिया ऑफ ट्रेपेजियम निकालने के लिए पिछले दिन जो हम लोग अप्लाई किए थे वो क्या अप्लाई किए थे कि ट्रिएंगल जो बन रहा है रेक्टेंगल के साथ को हम लोग ऐड किए थे अलग अलग, यानी कि area of rectangle plus area of triangle, ठीक है, इसी को ना हम लोग ऐड किए थे। लेकिन अब हम लोग फिर से देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना जिसको प्रूफ करने के लिए आपको कुछ ना कुछ चीज़ें आनी चाहिए, याद रहनी पड़ती है। और अक्सर पूछा जाता है कि आप equation of motion को तीनों में से कोई भी दे देगा और बोलेगा कि प्रूफ कीजिए, तो आप ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन आपको करना होगा। अब ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करने के बाद चूंकि हम लोग कौन सा फार्मूला को प्रूफ कर रहे हैं, two A S is equal to V square minus U square, तो इस फार्मूला को प्रूफ करने के लिए हम लोग निकालेंगे area of trapezium, area of trapezium.
ठीक है। एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का को हम लोग एस भी बोलते हैं, क्योंकि आपको पता है वेलोसिटी टाइम ग्राफ में जो हम लोग एरिया निकालते हैं ना, वो क्या हो जाता है, वो डिस्टेंस हो जाता है, एस का वैल्यू हो जाता है। मेरा मतलब कि कोई भी वेलोसिटी ग्राफ रहेगा, वेलोसिटी टाइम ग्राफ रहेगा, उसमें अगर आपको, अ, डिस्टेंस पूछता है तो डिस्टेंस पूछता है तो हम क्या निकालते हैं, उसका एरिया निकालते हैं, ठीक है। यानी कि कोई भी वेलोसिटी टाइम ग्राफ में अगर बोलेगा कि इसका डिस्टेंस निकालिए तो आप फट से उसका क्या निकालिए, एरिया। तो हम लोग यहाँ पे एरिया निकालने वाले हैं और आपको पता है एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का फार्मूला क्या होता है, क्योंकि हम लोग वहाँ क्या किए थे, इस ट्रेपेजियम का निकालने के लिए एरिया दो टाइप्स में हम लोग दो पार्ट्स में तोड़े थे, एक रेक्टेंगल और एक ट्रायंगल, ठीक है। लेकिन इस फार्मूला में क्या होता है, आपको ट्रेपेजियम का फार्मूला लगाना होता है। ट्रेपेजियम का फार्मूला क्या होता है कि सम ऑफ पैरेलल साइड, यानी कि जो दोनों पैरेलल साइड होते हैं उसका आप सम करो, सम ऑफ पैरेलल साइड, ठीक है, इनटू हाइट बाय टू। यानी हम ये बोल सकते हैं कि जो हमें एस का वैल्यू आ रहा है, एस का value sum of parallel side, तो इस ट्रेपेजियम ओ ए बी सी एक ट्रेपेजियम बन रहा है और इसमें आप देख पा रहे होंगे कि दो पैरेलल साइड कौन कौन सा है, तो दोनों ये दोनों पैरेलल साइड है, मतलब ओ से लेकर ए तक का डिस्टेंस और बी से लेकर सी तक का डिस्टेंस दोनों क्या है, पैरेलल है। तो पैरेलल साइड का क्या करना है, सम करना होता है, ये फार्मूला है। तो O A plus B C, ये दोनों का पैरेलल साइड का सम हो गया इनटू, फिर क्या करना है, हाइट। तो ये ट्रेपेजियम का हाइट क्या होगा, तो ओ से लेकर सी तक के हाइट हुआ। हाइट का मतलब, अ, दोनों पैरेलल लाइंस के बीच का डिस्टेंस। हाइट का मतलब यहाँ पे ये भी हुआ कि distance, distance between two parallel line, इसका मतलब क्या होता है, distance between two parallel line, है ना। यानी कि जो दोनों पैरेलल लाइन होते हैं उसके बीच का डिस्टेंस, जिसको हम लोग हाइट भी बोल सकते हैं, तो हाइट इसका कितना है दोनों के बीच, ओ सी, तो ओ से लेकर सी तक और बटा में कितना, टू। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो हमें क्या-क्या बातें पता चल रही है, जरा उसको लिख लेते हैं।
ज़रा और आगे देखें तो यहाँ पे कुछ ऐसे बनेगा। देखिए यहाँ एस है तो यहाँ पे हम हम लोग एस लिख रहे हैं, ठीक है। उसके आगे कैसे काम करेंगे, आपको पता है ओ से लेकर ए तक की डिस्टेंस, यहाँ ओ से लेकर, चूंकि ए तो सेंटर है ना, तो सेंटर को हम नाम दिए हैं ओ, तो ओ से लेकर ए तक की डिस्टेंस क्या है, ओ से लेकर ए तक की डिस्टेंस you है, तो यहाँ पे यू रख दिया, प्लस बी से लेकर सी तक के डिस्टेंस, बी से लेकर सी तक के, हम यूँ बोल सकते हैं कि बी से सी का जो वैल्यू होगा ई से लेकर ओ तक का इक्वल होगा, क्योंकि दोनों क्या है, इक्वल हैं, बी सी और ओ ई दोनों इक्वल है, इसलिए हम बी सी के जगह पे क्या रख सकते हैं, ओ ई रख सकते हैं, और बट्टा में टू, सॉरी इंटू लिखना भूल गए थे, इंटू ओ सी, तो ओ से लेकर सी तक का टाइम कितना ले रहा है, टी। कुल मिलाकर कितना बन रहा है, S is equal to U plus, पता है ना कि बी सी जो है ओ ई का इक्वल था, और ओ ई का डिस्टेंस कितना है, ओ से लेकर ई तक के फाइनल वेलोसिटी we है, तो you plus we बट्टा में टू इंटू में टी, ठीक है। यहाँ तक तो हो गया। अब एक फार्मूला जानते हैं हम लोग, कौन सा फार्मूला, अब हम लोग लिखेंगे फ्रॉम, इधर ब्रैकेट में from formula, from S formula of acceleration, formula of acceleration, acceleration के फार्मूला से हमको पता है कि ए बराबर क्या फार्मूला होता है, v माइनस यू बटा में टी, ठीक है। तो जब t यहाँ पे जाएगा तो a नीचे चला जाता है, हमको पता है, तो इससे हम लोग निकाल सकते हैं कि t का वैल्यू क्या होगा, v माइनस यू बटा में a। ये चीज़ें होंगी, ठीक है, कब, जब हम लोग एसेलरेशन का फार्मूला लगाएंगे तब। A बराबर v माइनस यू बाई टी होता है, तो t अगर इसके जगह पे जाता है तो a नीचे चला जाता है, ये रूल्स होता है मैथ्स का। तो t ऊपर गया तो a नीचे आ गया, तो t बराबर बन गया v माइनस यू बटा में a, ठीक है। तो इन चीज़ों का यूज करके हम लोग यहाँ पे पुट करेंगे, जैसे s is equal to u plus v और इंटू टी के जगह पे क्या करना है, t के जगह पे लिखना है v माइनस यू बटा a, यहाँ v माइनस यू बटा a रख दिया, और बटा में टोटल कितना, बटा में टोटल टू, ठीक है। क्यों, क्योंकि नीचे टू था। अब हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं, s is equal to u plus v, v minus u बटा ए वाला नीचे आएगा, क्योंकि जो भी चीज़ें बट्टा में होती है ना वो नीचे आ जाता है, तो ए अगर नीचे आ जाएगा तो क्या बनेगा, टू ए बनेगा। और हमको पता है ना कि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होता है, क्योंकि यहाँ पे तो कुछ नहीं है तो एस बटा वन लिख सकते हैं। अब दोनों साइड अगर इक्वल रहता है, बटा में रहता है, यानी कि डिवाइड में रहता है और इक्वल रहता है, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं। तो यहाँ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्या बनेगा, two A S, two A S is equal to, आपको पता है ना कोई भी चीज़ें प्लस में होती है तो हम लोग उसको पलट के लिख सकते हैं। It means u plus भी है, इसको हम लोग v प्लस यू लिख सकते हैं, क्योंकि अगर आपसे पूछा जाएगा दो प्लस तीन कितना होता है भाई, पाँच। अगर हम पूछे तीन प्लस दो कितना होता है, फिर भी आप बोलेंगे पाँच। इसीलिए कोई भी चीज़ें जो प्लस में है ना उसको हम पलट के भी लिख सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसीलिए हम u प्लस we को क्या कर दिए, v प्लस यू, और इंटू में क्या है, v माइनस यू, ठीक है। अब एक और फार्मूला पढ़े होंगे, a प्लस बी और a माइनस बी, ये फार्मूला होता है। किसका फार्मूला होता है भाई, तो a square minus b square का फार्मूला होता है। जब एक प्लस में रहे और एक माइनस में रहे और ए, ए बी रहे, यहाँ पे भी ए बी रहे, तो ये फार्मूला पे टूटता है। उसी तरीके से आप यहाँ पे ये देख पा रहे हैं कि यहाँ टू ए एस है तो टू ए एस ही होगा। अब v प्लस यू है और v माइनस यू है, v प्लस यू है, v माइनस यू है, तो यहाँ पे आप तोड़ पा रहे होंगे तो कैसे टूटेगा, v square minus u square. तो टोटल मिलाकर यही चीज़ें हमें प्रूफ करना था और ये चीज़ें प्रूव्ड हो चुका है। तो इतनी सारी बातों को हमको लेकर प्रूफ करना होता है। और आपको हम ये बता देना चाहते हैं साथियों दोस्तों कि आप इन चीज़ों को करने के लिए प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए, क्योंकि प्रैक्टिस ही एक मैन्स को परफेक्ट बनाता है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो इन चीज़ों को आप प्रूफ नहीं कर पाएंगे। तो ये बहुत सिंपल प्रूफ था। तो इस तरीके से अगर आप देख पा रहे होंगे कि हम लोग तीनों जो ये Equation of motion है उसको हम लोगों ने कंप्लीट किया, बारी-बारी से अच्छे ढंग से प्रूफ किया, ठीक है। अब ये तीनों का जो प्रूफ कर लिया, ये बिल्कुल आपको इनको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, क्योंकि पूछता है सवाल में आप प्रूफ कीजिए कि v बराबर u प्लस ए टी। तो कुल मिलाकर अभी हमें तीन फार्मूला मिला है और तीनों फार्मूला में क्या-क्या यूज हुआ है, तो u हुआ है जिसको हम लोग इनिशियल वेलोसिटी बोलते हैं, v यूज हुआ है जिसको फाइनल वेलोसिटी कहते हैं, ये हुआ है एक को बोलते हैं एक्सेलरेशन, t का मतलब हुआ टाइम, ठीक है। तो इन्हीं चीज़ों का और s का मतलब हुआ डिस्टेंस, पता ही है। तो इन तीनों फार्मूला को हम लोग तो प्रूफ कर लिए। अब एक मेन चीज़ बच रहा है, वो न्यूमेरिकल्स बच रहा है, ठीक है। अब ये न्यूमेरिकल्स हम लोग अगले दिन डिस्कस करेंगे कि अगर इस क्वेश्चन जो हम लोग प्रूफ किए हैं इस पे न्यूमेरिकल कैसे आते हैं, तो आपको हम अगले दिन की जो क्लास होगी ओनली न्यूमेरिकल से रिलेटेड होगी और न्यूमेरिकल्स हम लोग करेंगे और आपको देख देखिएगा कि हम लोग न्यूमेरिकल्स को कैसे सॉल्व करते हैं और यही तीनों equation of motion का प्रूफ यूज करके हम लोग करेंगे, ठीक है। इन चीज़ों को आप या आपको याद रखने का ज़रूरत है कि इन चीज़ों को हम लोग देखकर, यही तीन चीज़ें हैं, v बराबर u plus A T, S बराबर U T plus half A T square, two A S is equal to V A, V A square minus U square, ठीक है। तो आज की क्लास के Science को यहीं तक एंड करते हैं। हम लोग आज ने प्रूफ देखा, अगले दिन हम लोग इसके बेसिस पे न्यूमेरिकल्स को पढ़ेंगे। तब तक धन्यवाद।